मेरे पहरे बत्चों, सबसे पहले आप सभी को जेहिन, आज इस वीडियो में हम नेशनल इंस्टिचूशनल रेंकिंग फ्रेमवर्क के बारे में बात करेंगे, यह है एक गौर्मेंट की संस्ता है, जिसके दोरा हर साल जितने भी इंस्टिचूट है, जैसे मेडिकल के इंस्ट होगे, इंजिनरिंग के इंस्टिचूट होगे, उनको एक रेंक दी जाती है, तो आज हम यह देखेंगे कि जो मेडिकल के इंस्टिचूट हैं, मेडिकल कोलेजेज हैं, वह कौन सी रेंक पर कौन सी कोलेज है, तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, क्योंकि NIRF 21 की लिस् या फिर इसको हमारी वेबसाइट www.topdaeducation.com से भी डाउनलोड कर सकते हैं इसमें मैंने आपको सब कुछ समझा दिया है जो आप जानना चाते हैं इसमें टोप से लोएस्ट के करम में कोलेज दी गई हैं आल इंडिया, स्टेट, आयूस, वेटनरी सभी प्रकार की बुक अवेल हैं तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं इसमें मैंने काउंस्ट्लिंग प्रोसेस को भी समझा दिया गया है कि एक सीट लेनी है कब सीट शोडनी है यह सब को समझा गया है साथ में इसमें दो साल की जो previous year की cut-off है वो दी गई है piece structure वगरा दिया गया है तो ये book आपके लिए काफी helpful रहेगी अब बात करते हैं हम NIRF 21 के बारे में तो ये जो NIRF है ये जिन parameters पर ये काम करती है जिन parameters पर ये institute के rank के निर्धारित करती है वो parameters है सबसे पहले है teaching, learning and resources इस parameter पर rank निर्धारित करती है ये दूसरा parameter है research and professional practice तीसरा parameter है वो है graduation outcome चोथा है inclusivity इसके बाद में पांचवा जो parameters है वो perception यनि कि इन पांच parameters पर ये ranking निर्धारित की जाती है NIRF द्वारा तो देख लेते हैं 21 में ऐसे कौण कौण से institute है कितनी ranking पर है वो तो मैं आपको बता दूँ कि 21 में total medical के 111 institute ने participate किया था इसमें सभी institute participate नहीं करते हैं जो इंडिया में government के institute है वो सारे participate नहीं करते हैं private भी सारे participate नहीं करते हैं इसाज 21 में 111 institute जिसमें government भी सामिल है private medical college भी सामिल है dimmed भी सामिल है nursing college भी सामिल है तो इन्होंने participate किया था अब इनमें 21 government colleges की rank दिखाई गई है total इसमें 50 institute की rank दिखाई गई है तो हम यहां पर government institute की बात करेंगे कि कौन सा government institute कितनी number पर था हर बार कितर है इस बार भी सबसे number one पर है aims दिल्ली यह हर बार ही होता है और इस बार भी aims दिल्ली number one ranking पर है इसके बाद में हम बात करें PGIMER चंडीगड PGIMER चंडीगड दो नम्मर का है मैं आपको यहां बता दूँ कि जो PGIMER चंडीगड है उसमें PG courses होते हैं MBBS के लिए GMCS चंडीगड है Government Medical College and Hospital चंडीगड है वो 19 ranking पर है अब हम बात करते हैं आगे थाड़ नम्मर की तो तीसरे नम्मर पर CMC वेल्यूर है प्राइवेट का मैंने नहीं लिया है लेकिन एक ही एक कोलेज ली है क्योंकि इसकी फीश गॉर्मेंट कोलेज से काफी कम है तो यह टोप थ्री कोलेजेज में आती है मैं आपको यहां बता दूं कि एफमसी नहीं पार्टिस्पेट नहीं किया था इस रेंकिंग के लिए अब हम बात करते हैं आगे थार्ड नम्मर शुरी फोर्थ नम्मर की तो फोर्थ नम्मर में जो है भी एचिव सेवन रेंकिंग का कोलेज है मैंने आप बीच में जो आ रहे हैं प्राइवेट मेडिकल कोलेज या डिम्ड युनिवर्सिटी उनको छोड़ दिया है तो हम मानते हैं कि साथवी रेंकिंग का जो कोलेज है एन आई एन आई आरफ के एकोर्डिंग भी एच कोलेज है यानि कि 9 रेंकिंग की कोलेज है एम्यू 15 रेंकिंग की कोलेज है एम्यू जो है वह 15 रेंकिंग की कोलेज है इसके बाद में मदरास मेडिकल कोलेज चिन्नई मदरास मेडिकल कोलेज चिन्नई 19 रेंकिंग की कोलेज है इसमें इसके बाद में हम बात करें मदरास श बात करते हैं आगे मौलाना आजाद की तो मौलाना आजाद 17 रेंकिंग की कोलेज है यह NIRF ने इसको इस साल 17 रेंक दी है इसके बाद में VMMC की बात करें तो VMMC 18 पर है इसके बाद में LHMC 22 रेंकिंग पर है LHMC जो लेडी हार्डेंगे मेडिकल कोलेज है 22 रेंकिंग पर है एमस जोदपूर 28 रेंकिंग पर है जोदपूर एमस जोदपूर एमस है वो 28 रेंकिंग पर है इसके बाद में हम आगे बात करते हैं GMCH ये 29 रेंकिंग पर है मैंने इस्वरी 19 पर बता दिया था ये 29 रेंकिंग का कोलेज है NIRF के अकोर्डिंग UCMS है वो 30 UCMS 30 इसके बाद में आगे हम बात करें AIMS भावनेश्वर भावनेश्वर है वो है 31 रेंकिंग का इंस्टिटूट है इसके बाद में हम बात करते हैं Medical College कोलकटा की तो वो 32 रेंकिंग का कोलेज है Medical College कोलकटा अब हम बात करते हैं Serial No.15 Medical College कोलकटा ये है Medical College कोलकटा 32 रेंकिंग का कोलेज है यहां हम Government College की बात कर रहे हैं PSG Coim2 PSG Coim2 है 33 रेंकिंग का कोलेज है अब हम बात करते हैं आगे SMS Medical College जैपूर 38 रेंकिंग का कोलेज है इसके बाद में SCB कटक उडिशा का SCB कटक ये भी जो है वो 39 रेंकिंग का कोलेज है 19 नमबर पर हम बात करते हैं अन्ना मलाई उनिवर्सिटी अन्ना मलाई उनिवर्सिटी जिसके अंदर आती है राजा मुतिया मेडिकल कोलेज आती है राजा मुतिया मेडिकल कोलेज आती है वो 40 रेंकिंग की कोलेज है इसके बाद में रिम्स इम्फाल आगे हम बात करते हैं रिम्स इम्फाल 20 सीरियल नमबर पर रिम्स इम्फाल ये है आपका 43 रेंकिंग का कोलेज और इसके बाद में हम बात करें आगे त्रिन वेल्ली ये मेडिकल कोलेज है 48 रेंकिंग का तो इस परकार से तोटल 50 कोलेजेज का रेंक शो क्या गया है जिसमें प्राइवेट और डिम्ड भी सामिल है जिसमें 21 गौवर्मेंट कोलेज यानि कि 20 government college है एक private cmc है तो उसका ranking मैंने आपको बता दिया है अब ये ranking मैंने आपको बता दिया है लेकिन ये हर साल change होता रहता है आपने जब 24 फिल करनी है तो क्या इसी के according फिल करनी है नहीं आपने जो 24 फिल करनी है वो अपने location को देखते हुए इनमी से top medical college को देखते हुए 22 या 19 में किन बच्चों ने पहले college को प्रिफेर किया है उसको देखते हुए आपने college का ranking set करना है उसी के अनुसाद 24 देनी है आपने जैसे मालो अगर किसी student का नजदीक पढ़ता है मोलना आजाज तो वो बी एचियू में क्यों जाएगा वो मोल किसी का पढ़ता है SMS जैपूर नजदीक पढ़ता है तो वो SCB कटक क्यों जाएगा तो इस परकार से location को देखते हुए location को देखते हुए ranking को देखते हुए आपने choice fill करनी है यह मैंने जो NRIF की ranking बताई है फिर बता देता हूं दोबारा यह हर साल change होती रहती है तो आप प्रांकारी थी एन आई एन आई आराइफ के बारे में मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ तब तक के लिए जैड़ें